नमस्कार। चुनावी चर्चा में आज वैसे तो रविवार था। रविवार वैसे तो ठंडा रहता है और बाजार नरम रहता है, लेकिन दिवाली के इस मौके पर बाजार भी गर्म रहा और चुनावी चर्चा का माहौल भी गर्म रहा। बाजार में जब लोग निकले तब एक चर्चा का विषय बना। कुछ लोगों की कुछ कमेंट्स और कुछ बातें मैं यहां पर नोट आउट कर रहा हूं और आपको बता रहा हूं। लोग ये कहने लगे हैं कि खींवसर में अगर रविंद्र सिंह भाटी अगर हनुमान बेनीवाल के पक्ष में आ जाए तो फिर कैसा माहौल होगा। ये कयास क्यों लगाए जा रहे हैं? क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने दोनों ही नेताओं को यूं कह सकते हैं कि वैल्यू नहीं दी थी उतनी जितनी वो अपेक्षा कर रहे थे। हालांकि उन्हें अपने खेमे में आने के लिए बहुत से प्रलोभन दिए गए, बहुत से ऐसे विषय से उन्हें अवगत कराया गया जो विषय शायद उनके भविष्य में कभी काम आ सकते थे, लेकिन दोनों ही नेताओं ने यह कहकर के मना कर दिया था कि ये उनका स्वाभिमान का खेल है और जनता ही उनका आशीर्वाद है। दोनों नेताओं की आज हम कुछ समानता की बात करेंगे। आज हम दोनों नेताओं को एक ताकड़ी में तोलने का काम करेंगे और आपको बताएंगे कि इनका वजन आखिर जनता बराबर क्यों समझती है, और इस बात का भी जिक्र करेंगे कि अगर ये दोनों नेता एक साथ खींवसर में आते हैं तो फिर चुनावी ऋण क्या हो जाता है। ये हम सारी बातें करेंगे, लेकिन सबसे पहले जो हम बात कर रहे हैं दोनों नेताओं की समानता की। हनुमान बेनीवाल अपनी बेबाक बोली के लिए जाने जाते हैं और वहीं रविंद्र सिंह भाटी भी अपनी बेबाक बोली के लिए ही जाने जाते हैं। हनुमान बेनीवाल की कोई भी रील ट्रेंडिंग हुए बिना रह नहीं सकती है और वही समानता रविंद्र सिंह भाटी की है। रविंद्र सिंह भाटी भी किसी भी रील में अगर छोटी सी झलक भी दिख जाए तो लोग उसको वायरल कर ही देते हैं। फिर आते हैं दोनों की भाषा शैली पर। रविंद्र सिंह भाटी की जिस भाषा की दीवानी ये जनता है, वैसी ही भाषा की दीवानी हनुमान बेनीवाल की जनता है। इन दोनों में भाषा, ज्ञान, बोलने का अंदाज और जो मन में आता है वो बोलते हैं। ये कभी भी सोच समझ के नहीं बोलते हैं कि भाई क्या इससे नुकसान हो सकता है और क्या इससे फायदा हो सकता है। दोनों ही नेता इस बात के लिए जाने जाते हैं कि जो दिल में है वो जनता के सामने परोस दिया जाए। दोनों नेताओं की ये समानता, ये कॉम्बिनेशन बहुत कुछ कहता है। लोग ये कयास लगा रहे हैं कि अगर दोनों अगर गठबंधन में आ जाए या दोनों एक मजबूत नेता बन जाए और जबरदस्त तरीके से अगर इस चुनाव में एंट्री कर जाए तो आने वाले भविष्य में ये दोनों नेता राजस्थान में राजनीति का स्तर बढ़ा सकते हैं। इसलिए आज इन दोनों नेताओं की समानता की हम बात कर रहे हैं और कहीं ना कहीं दबे पांव वो नेता भी बात कर रहे हैं कि अगर ये दोनों नेता अपने अपने ट्रेंड में आ गए तो फिर राजस्थान की राजनीति कहां पहुंच सकती है।
कर्ज माफी को लेकर के हनुमान बेनीवाल ने पूरे राजस्थान में एक आंदोलन किया था, जिसका वो नामांकन रैली में, कनिका बेनीवाल की नामांकन रैली में एक हवाला दे चुके हैं कि बाड़मेर में पांच लाख की भीड़ का रिकॉर्ड बाड़मेर की जनता ने आठ लाख से करारा जवाब दिया और वो रिकॉर्ड आठ लाख से तोड़ा। रिकॉर्ड बनते ही टूटने के लिए है। हो सकता है कि हनुमान बेनीवाल की उस रैली का जिक्र आने वाले समय में कोई और नेता करे कि आठ लाख का रिकॉर्ड दस लाख की जनता ने तोड़ा। तो रिकॉर्ड बनते हैं टूटने के लिए। बहरहाल हम आते हैं विषय पर। विषय यह है कि हनुमान बेनीवाल ने कर्ज माफी को लेकर के एक आंदोलन छेड़ा था पूरे राजस्थान में। यहीं रविंद्र सिंह भाटी ने छात्राओं के हित को लेकर के कोरोना काल की जो फीस का एक बवंडर मचा था और फीस माफी को लेकर के रविंद्र सिंह भाटी ने पूरी यूनिवर्सिटियों का दौरा किया था और लगभग पूरे जिलों के अंदर वो छात्राओं से मिलने के लिए पहुंचे थे। दोनों नेताओं में समानता है कि वो दोनों लगभग एक ही तरह के आंदोलन को कर चुके हैं और दोनों नेताओं को एक ही तरह के आंदोलन में समर्थन का लोगों का आशीर्वाद है जो मिल चुका है। अब हम बात करते हैं कि जब वो किसी आंदोलन को करते हैं तो उनकी फैन फॉलोइंग क्या कहती है। उनकी फैन फॉलोइंग जब धरातल पर पहुंचते हैं, रविंद्र सिंह भाटी बाड़मेर से हैं और हनुमान बेनीवाल खींवसर से हैं। ये दोनों अपने गृह जिले बाड़मेर और नागौर में मजबूत हो सकते हैं या आसपास के जिलों में मजबूत हो सकते हैं, लेकिन क्या मीलों दूर, कोसों दूर किसी दूसरे डिस्ट्रिक्ट में जाकर के ये अपना परचम लहरा सकते हैं? तो जवाब है हाँ। इन दोनों नेताओं ने यह साबित कर दिया है कि ये कहीं पर भी जाए, इनकी फैन फॉलोइंग वाली भीड़ वहां पर अचानक ही पहुंच जाती है और गाड़ियों का काफिला अपने आप ही बढ़ जाता है। ये दोनों नेताओं की एक समानता है और दोनों नेताओं की ये बॉडी लैंग्वेज है कि ये जहां भी पहुंचते हैं वहां पर इनके फैन फॉलोइंग की गाड़ियां अपने आप स्वतः ही वहां पहुंच जाती है। तो ये कुछ समानताएं रविंद्र सिंह भाटी और हनुमान बेनीवाल की। अब हम बात करते हैं क्या इस चुनाव में अगर ये दोनों साथ में मिल जाते हैं, जैसा कि बाजार में इस बात का जिक्र चल रहा है, तो कैसा माहौल होगा। यकीन मानिए अगर ये दोनों मिल जाते हैं तो माहौल बहुत ही जबरदस्त होने वाला है, बहुत ही गजब का होने वाला है। ये बात अलग है कि रविंद्र सिंह भाटी ने कई बार कटाक्ष किया है हनुमान बेनीवाल पर और हनुमान बेनीवाल ने कटाक्ष किया है रविंद्र सिंह भाटी पर। ये नेताओं की जुबान है और नेताओं की जुबान कभी एक दायरे में सीमित नहीं रहती है, कभी भी इसको पलटी मारा जा सकता है और कभी भी ये जुबानें आपस में पलट सकती है और आपस में कभी भी ये सुंदर दृश्य देखने को मिल सकता है। जो बाजार में जो चर्चा चल रही है, जो लोग चर्चा कर रहे हैं रविंद्र सिंह भाटी और हनुमान बेनीवाल को जोड़ करके, तो अगर ये वास्तविकता में ही अगर कुछ संभव लगा और लोगों को बाजार में बात करने का मौका या चाय की उस थड़ी पर बात करने का मौका तब मिलता है जब वो किसी न किसी नेता में समानता देखते हैं। यहां पर हनुमान बेनीवाल को किसी अन्य नेता के साथ नहीं जोड़ा गया। हनुमान बेनीवाल को यहां किसी जैसे झुंझुनू में गुड़ा है उसके साथ नहीं जोड़ा गया। अन्य भी कई नेता है जो बागी बने हैं और बागी बनकर के अपने तीखे तेवर बताए हैं, उनके साथ जनता ने नहीं जोड़ा।
लेकिन रविंद्र सिंह भाटी और हनुमान बेनीवाल को जनता अगर एक साथ जोड़ करके बातें कर रही है तो जनता की बात कई बार सच हो जाया करती है। अब देखने वाली बात यह है कि उपचुनाव में तो काफी कम दिन बचे हैं, लेकिन आने वाले भविष्य में ये दोनों नेता क्या अपना भविष्य तय करते हैं, ये देखने और समझने वाली बात है। आपकी कोई राय हो तो आप राय हमें जरूर बताएंगे, आपकी राय हमारे लिए महत्वपूर्ण है। कल फिर मिलते हैं एक नए एपिसोड के लिए, तब तक के लिए नमस्कार, रब्बा खैर, शब्बा खैर, जय हिंद।